नमस्कार। महाराष्ट्र में एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन में एनसीपी और शिवसेना नेताओं के रवैये से अब कांग्रेस पूरी तरह से नाराज हो चुकी है। जिस तरह से एनसीपी और शिवसेना के नेताओं ने कांग्रेस के नेताओं को लेकर के बयानबाजी की है, टीका टिप्पणी की है, उसकी वजह से अब कांग्रेसी नेता पूरी तरह से नाराज चल रहे हैं। महाविकास अघाड़ी गठबंधन वाली सरकार में भी कांग्रेस की अनदेखी की गई है। सारे के सारे मलाईदार मंत्रालय एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने अपने पास रख लिए। सीएम गद्दी और डिप्टी सीएम की गद्दी भी एनसीपी और शिवसेना ने मिलकर के रख ली, जिसकी वजह से भी कांग्रेसी नेता नाराज हुए। अब एनसीपी और शिवसेना मिलकर के एनसीपी प्रमुख शरद पवार को यूपीए अध्यक्ष पद पर बैठाने की जोर आजमाइश कर रहे हैं। इसको लेकर के भी कांग्रेस नाराज हो चुकी है। ऊपर से राहुल गांधी की क्षमता और काबिलियत पर टीका टिप्पणी करने से कांग्रेस में बगावत का दौर शुरू हो गया है। जिस तरह से गुजरात हुआ, आंध्र प्रदेश हुआ, कई राज्यों के अंदर कांग्रेसी नेता धड़ाधड़ कांग्रेस पार्टी को छोड़ रहे हैं, क्योंकि राहुल गांधी की काबिलियत और उनकी क्षमता पर सवाल उठाने से कांग्रेसी नेताओं को अब लगने लगा है कि वाकई ही राहुल गांधी में नेतृत्व की कमी है, जिसकी वजह से कांग्रेस पार्टी में जो इस्तीफा देने का दौर शुरू हो गया। और आज यही कारण रहा कि सोनिया गांधी की तरफ से कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता हैं या कांग्रेस से जो बगावत कर सकते हैं या फिर नाराज चल रहे हैं, उन सभी नेताओं को दिल्ली में बुलाया गया है। एक मीटिंग चल रही है और महाराष्ट्र में अशोक चव्हाण, संजय निरुपम, मिलिंद देवड़ा जैसे नेता भी इस मीटिंग में शामिल हुए हैं, जिससे कांग्रेसी नेता पूरी तरह से एनसीपी और शिवसेना से नाराज चल रहे हैं। महाराष्ट्र में जो कांग्रेस से बगावत करने वाले नेता थे, उनके साथ मिलकर के आज सोनिया गांधी कहीं ना कहीं उनकी बगावत दूर करने की कोशिश करेगी। लेकिन एनसीपी प्रमुख शरद पवार की तरफ से जैसे ही राहुल गांधी की क्षमता और काबिलियत पर सवाल उठाए गए, कांग्रेस पर सवाल उठाए गए, गांधी नेहरू परिवार से जुड़े होने की कांग्रेस की बात कही गई, इन सबसे अब कांग्रेसी नेताओं का मनोबल टूट रहा है और मनोबल टूटने की वजह से वो धड़ाधड़ इस्तीफे दे रहे हैं, जिसका जो एग्जाम्पल है वो गुजरात, आंध्र प्रदेश में देखा गया था। अब शिवसेना को उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी की चिंता भी सताने लगी है और शायद इसी कारण शिवसेना के नेता अब कांग्रेस को मनाने में जुटे हुए हैं। संजय राउत कांग्रेस की जमकर तारीफ कर रहे हैं, वो कांग्रेस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बयानबाजी कर रहे हैं, क्योंकि उद्धव ठाकरे की सीएम गद्दी पर अब संकट के बादल मंडराने शुरू हो गए हैं। कांग्रेसी नेताओं की तरफ से एनसीपी प्रमुख शरद पवार उद्धव ठाकरे को जब से धमकी मिली है, तभी से संजय राउत ने कांग्रेस को मनाने की कवायद शुरू कर दी है। संजय राउत ने कहा है कि कांग्रेस के शासनकाल पर सवाल उठाने वालों को 1971 के दशक को याद करना चाहिए, जब पाकिस्तान को परास्त कर बांग्लादेश का निर्माण हुआ था। यानी कि राष्ट्र निर्माण में कांग्रेस का बहुत बड़ा योगदान रहा है, राष्ट्र निर्माण में इंदिरा गांधी का भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। पाकिस्तान पर ऐतिहासिक जीत के 50 साल पूरे हो गए हैं और सिर्फ इंदिरा गांधी के रणनीतिक और कूटनीतिक फैसलों का परिणाम था कि पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए, बांग्लादेश और पाकिस्तान। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि संजय राउत जिन्होंने कांग्रेस को लेकर के इतनी बड़ी टिप्पणी की है, उन्होंने पिछले दिनों इंदिरा गांधी को लेकर के और भी काफ़ी ज़्यादा टिप्पणी की थी। लेकिन फिलहाल के मुद्दे को लेकर के बात करें तो चीन और पीओके जो इसी कांग्रेस शासनकाल में बेच दिया गया था, उसको लेकर के संजय राउत कोई भी सवाल खड़े नहीं कर रहे हैं। एक्साइज चीन हो या फिर पीओके हो, जो कहा जा सकता है कि इसी नेहरू गांधी परिवार ने मोटे पैसे के रूप में जो दुनिया को बेच दिया था, उसको लेकर के कोई भी टीका टिप्पणी संजय राउत की तरफ से फिलहाल नहीं की गई। लेकिन एक साल पहले जब महाविकास आघाड़ी गठबंधन का निर्माण नहीं हुआ था, उससे पहले तक इसी शिवसेना और संजय राउत की तरफ से कांग्रेस को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बयानबाजी की जा रही थी। और फिलहाल कुछ दिन पहले ही संजय राउत ने इंदिरा गांधी के अंडरवर्ल्ड डॉन करीम लला से संबंध होने की बात भी कही थी, जिसके बाद कांग्रेसी नेता शिवसेना पर भड़क गए थे। और अब जिस तरह से नौबत उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी बचाने की आ गई है, उसकी वजह से कांग्रेस की झूठी तारीफ करना अब संजय राउत ने शुरू कर दिया है। कहा जा सकता है कि कांग्रेसी नेताओं ने जैसे ही राहुल गांधी और कांग्रेस पर सवाल उठाने के बाद धमकी दी थी, उसके बाद शिवसेना डरी हुई है और अब उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी पर कहीं ना कहीं कांग्रेस का ग्रहण लग सकता है। और अब कांग्रेस को मनाने में संजय राउत कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। जिस इंदिरा गांधी को लेकर के उन्नीस सौ इकहत्तर के दशक को याद करवा रहे हैं, उसी इंदिरा गांधी को लेकर के संजय राउत ने अंडरवर्ल्ड से संबंध होने की बात भी कही थी, जिसके बाद कांग्रेसी नेता पूरी तरह से बौखला गए थे। लेकिन प्रमुख तो एनसीपी प्रमुख शरद पवार को लेकर के काफ़ी ज़्यादा मुद्दा उठा हुआ है, क्योंकि उनकी तरफ से जो टीका टिप्पणी की गई उसकी वजह से कांग्रेसी नेताओं का मनोबल टूट रहा है। ऊपर से हार कहीं ना कहीं कांग्रेस को झेलनी पड़ रही है। गुजरात में उपचुनाव के दौरान भी काफ़ी ज़्यादा हार देखनी पड़ी, राज्यसभा की एक सीट भी कांग्रेस के हाथों से निकल गई। उसकी वजह से अब कांग्रेसी नेताओं का मनोबल टूटा और ऊपर से एनसीपी प्रमुख शरद पवार की बयानबाजी सुनने के बाद कांग्रेसी नेताओं को ऐसा लग रहा है कि वाकई राहुल गांधी के भीतर नेतृत्व की कमी है, जिसकी वजह से कांग्रेस पार्टी में जो इस्तीफे का दौर शुरू हो गया। और अब एनसीपी प्रमुख शरद पवार, उद्धव ठाकरे दोनों को सबक सिखाने के लिए कांग्रेस कोई बड़ा कदम उठा सकती है। और आज दिल्ली में 10 जनपद पर सोनिया गांधी अपने सभी बागी नेता या फिर वरिष्ठ नेता उन सब की एक मीटिंग ले रही है। राजस्थान में सचिन पायलट को लेकर के, अशोक गहलोत को लेकर के भी बड़ा फैसला आज होगा। महाराष्ट्र को लेकर के भी आज कोई बड़ा फैसला हो सकता है। जिस तरह से कपिल सिब्बल जैसे नेताओं ने भी कांग्रेस पर सवाल खड़े कर दिए थे, उसकी वजह से मजबूरन सोनिया गांधी को कहा जा सकता है कि इसमें इस बैठक को बुलाना पड़ा और इस बैठक में जो बड़े फैसले लिए जाएंगे उसमें महाविकास आघाड़ी गठबंधन से अलग होने वाला फैसला भी हो सकता है। कहा जा सकता है कि अब राहुल ग्रुप के नेताओं ने Maha Vikas Aghadi गठबंधन में शिवसेना और एनसीपी का साथ देने से मना कर दिया है। संजय निरुपम, मिलिंद देवड़ा, अशोक चव्हाण जैसे नेता आए दिन शिवसेना पर आरोप लगाते हैं, उद्धव सरकार पर आरोप लगाते हैं। शिवसेना के विधायक प्रताप सरनाइक पर जब ईडी द्वारा शिकंजा कसा गया तो शिवसेना को भ्रष्टाचारी पार्टी तक बता दिया था। एनसीपी प्रमुख शरद पवार को लेकर के उनको यूपीए अध्यक्ष बनने की लालसा को लेकर के यूपीए की तरफ से प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनने को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बवाल कांग्रेस में मचा हुआ है। कहा जा सकता है कि अब एनसीपी प्रमुख शरद पवार को सबक सिखाने का टाइम आ चुका है और राहुल ग्रुप किसी भी हालात में अब Uddhav Thackeray को सीएम गद्दी पर बैठे नहीं देख सकता। जिस तरह से अहमद पटेल की तरफ से इस शिवसेना और एनसीपी के साथ गठबंधन किया गया था, लेकिन इसका विरोध उस दौरान भी राहुल ग्रुप के नेताओं ने किया था और आज भी उनकी तरफ से इस गठबंधन का विरोध है वो किया जा रहा है। ऊपर से एनसीपी प्रमुख शरद पवार के भतीजे अजीत पवार ने भी शरद पवार की मुश्किलें बढ़ा दी है। अजीत पवार भी सीएम बनने की लालसा में अब कोई बड़ा कदम महाविकास अघाड़ी गठबंधन और एनसीपी में उठा सकते हैं। कुल मिलाकर के एनसीपी कांग्रेस शिवसेना के महाविकास अघाड़ी गठबंधन में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। फिलहाल तीनों पार्टियों में काफ़ी ज़्यादा जो तनातनी देखने को मिल रही है, आपसी फूट पड़ी हुई है और उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी अब चाइनीज माल की तरह हो चुकी है, चले तो चांद तक, ना चले तो रात तक। फिलहाल उद्धव ठाकरे की सीएम कुर्सी को लेकर के क्या आज कांग्रेस आला कमान की तरफ से कोई बड़ा फैसला लिया जाएगा, इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।